सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope all feeling absolutely fine. So ये हमारा नया सीरीज है और इसके अंदर हम लोग जो है बुक का रिव्यू करते हैं। So today we are going to review engineering mathematics for GATE and ये बहुत ही शानदार बुक है और ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, ऐसा मत समझना आप, uh, क्योंकि uh, मैं खुद ही इस बार गेट का एस्पिरेंट रहा हूँ, GATE in textile fibre. So मैंने इस बुक को अभी किया था uh, जब मैं प्रिपरेशन कर रहा था, तो ये कोई स्पॉन्सर्स वीडियो नहीं है, ठीक है, आ, इसको ध्यान में रखें। एंड ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बताऊंगा जो भी मैंने इस बुक से पढ़ा है और जो भी मैंने सीखा है। और इसके अलावा और भी बहुत सारे पब्लिकेशंस के हैं बुक्स, जैसे made easy का हो गया, gate academy हो गया, ठीक, ये एक्चुअली made easy का ही है, gate academy हो गया या फिर इंजीनियर्स एकेडमी हो गया। तो सारे पब्लिकेशन I think अच्छे ही होते हैं, बहुत सारे लोग वहाँ पे मेहनत कर रहे हैं, लेकिन मैंने स्पेशली इसको पढ़ा है तो आ, मैं इसका रिव्यू दूंगा और ये काफ़ी अच्छा बुक है, ठीक है। और इसके अंदर पहले देख लेते हैं कि आ, ये एक्चुअली made easy पब्लिकेशन का है, made easy क्लासेस जो गेट के लिए है, आ, उनका पब्लिकेशन है ये। एंड ये काफ़ी इसके अंदर क्या क्या लिखा गया, थोड़ा थोड़ा थ्योरी दिया गया है, ठीक है, कॉम्प्रिहेंसिव थ्योरी विथ और solve example and previous solve paper of GATE and ESE prelims, ठीक है। गेट और ईएसई दोनों का प्रीलिम्स का क्वेश्चन जो है दिया गया है और सॉल्व क्वेश्चन भी दिया गया है, जैसे कि आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट बता दिया इन्होंने, एंड then फिर उसके बेसिस पे uh, एक दो क्वेश्चन करा दिया, ठीक है। तो आपका मतलब थोड़ा सा जो थ्योरी वाला पार्ट है वो भी कवर हो जाएगा कहीं ना कहीं। तो <clears throat> जो बच्चे क्लासेस कर रहे हैं या फिर जो बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं वो भी इस बुक को जो है रेफर कर सकते हैं। ऑलमोस्ट ये सारे ब्रांच को कवर करते हैं। आपको देखना पड़ेगा कि आपके ब्रांच में जो सिलेबस है मैथ्स का वो क्या-क्या है, क्योंकि इसमें बहुत सारे आ, ऐसे भी कंटेंट होंगे जो आपको छोड़ना पड़ेगा। जैसे आ, पहला जो यूनिट है linear algebra, calculus, vector calculus, differential equations, complex functions, ठीक है, फाइव नंबर में। फिर probability and statistics, numerical method, ठीक है, Laplace transformation, Fourier series and partial differential equation. तो जो आपके सिलेबस के अंदर मेंशन है जो पॉइंट, उसी पॉइंट को पढ़िएगा। इवन आप अगर इस टॉपिक में जाते हैं, जैसे न्यूमेरिकल मेथड है, तो हमारे अंदर क्या था कि सिर्फ दो तीन मतलब न्यूमेरिकल मेथड के जो फार्मूला थे, जैसे न्यूटन रैप्सन हो गया या फिर रंगा कुत्ता नहीं था हमारे, लेकिन इसमें दिया गया है। उसके बाद फिर इसमें रूल ऑफ फांसी इसमें दिया गया है, हमारे में नहीं था। ट्रेपिजॉइडल रूल हमारे में था, सिम्पसन वन थर्ड ही था सिर्फ, लेकिन इसमें तीनों दिया गया है, दोनों दिया गया शायद, one by three and three by eight. तो इस तरीके से आप देख सकते हो, आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग ही करें। लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन इसमें दिया गया है, हमारे में सिर्फ लाप्लास इक्वेशन था, ठीक है, वो भी हीट एंड वेव का। तो इस तरीके से आप जो आपके सिलेबस में मैच करे सिर्फ उसी को कवर करें और उसी का क्वेश्चन करें, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हो आप, पहले इन्होंने जो है टॉपिक का थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग दिया है आपको, बेसिक नॉलेज। उसके बाद फिर यहाँ पे जो है आ, इन्होंने प्रीवियस ईयर लास्ट में कवर किया, ठीक है। आप देख सकते हो काफ़ी गंदा हो चुका है ये मेरे करने से, ठीक है, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा बुक है और इसका सोल्यूशन भी है। एक अच्छी बात यह है कि जो जो भी प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है उसका सोल्यूशन भी है। अगर आपको नहीं समझ में आता है तभी जाकर के आपको सोल्यूशन देखना है, ऐसा नहीं कि पहले जाकर देख ले, पहले पढ़ो, सॉल्व करो क्वेश्चन, फिर नहीं आया, बहुत करने के बाद दो चार तीन तीन चार तीन बार चार बार करने के बाद नहीं आया समझ में, फिर जाकर के इसको करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि पहले जाकर कर लेना है, राइट। काफ़ी अच्छा बुक है एंड आप दूसरे भी पब्लिकेशन है जैसे gate academy है तो उसका भी अच्छा बुक आता है। मैंने उसको पढ़ा नहीं है तो इसलिए मैं उसके बारे में कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगा इस वीडियो में, और कभी मौका मिला तो मैं उसको ज़रूर करूँगा, ठीक है। और इसकी प्राइस की बात करें तो I think 500 के आसपास है, इसमें तो सात सौ पचास रुपये मेंशन है, आप देख सकते हो यहाँ पे, लेकिन I think मैंने इसको चार सौ पचास या पाँच सौ रुपये में लिया था, मैंने मैंने पटना से लिया था, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा बुक है, ठीक है, क्योंकि इसमें सोल्यूशन है, आपको थ्योरी भी मिल जाएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सोल्यूशंस के साथ मिल जाएगा, ठीक है। और जो थ्योरी है उसके बेसिस पे भी इन्होंने एक दो क्वेश्चन हर एक टॉपिक पे कराया था कि आपको जो है बेसिक जो आइडिया होता है कि इस तरीके किस तरीके के क्वेश्चन इस जो टॉपिक है उससे आ सकता है, ठीक है। तो अगर आप इस बुक को लेना है आपको तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका डाल दूंगा, आप डायरेक्टली अमेज़न से ले सकते हो। एंड उसमें एक्चुअली क्या है, आपको थोड़ा सा बेनिफिट हो जाएगा और मुझे भी बेनिफिट हो जाएगा। तो आप ट्राई करना कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उससे जाकर के इस बुक को खरीद ले, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं एंड फिर नेक्स्ट वीडियो जो आएगा हमारा, मैं ट्राई करूँगा कि आप लोग कमेंट कर देना एक बार, ये काफ़ी अच्छी बुक है, ठीक है। और जो फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर में और गेट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं या फिर आगे ईएससी हो या फिर जो पीएसयू है, इसरो हो गया, बार्क हो गया, उसका एग्जाम अगर देना चाहते हैं तो आप लोग अभी से इस बुक को फॉलो करें, ना कि किसी लोकल बुक को, ठीक है। हमने लोकल बुक पढ़ा था अपने फर्स्ट ईयर में, तो मैं ज़्यादा इसको नहीं कर पाया था, लेकिन मैंने आठ दस महीने बचे थे गेट का तो मैंने इसको लिया था। काफ़ी अच्छी बुक है यार, बी एस ग्रीवाल, ठीक है, हायर Engineering mathematics, ये ये हर एक चीज़ कवर कर लेता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके ऊपर जो है इसका रिव्यू लेकर के आएंगे। मैंने इसको ज़्यादा पढ़ा नहीं है, लेकिन काफ़ी अच्छा बुक है, ठीक है। So thank you very much for watching, have a nice day and please don't forget to subscribe this channel and please do subscribe and please do share with your friend and please do like. अगर अच्छा नहीं लगा वीडियो तो प्लीज़ डिसलाइक तो करो, ताकि मुझे पता चले कि यार हाँ सही में वीडियो अच्छा नहीं बन रहा है। अगर अच्छा लग रहा है तो please do like and share with your friend and video को पूरा देखा करो ताकि।